Hello friends, welcome to the Gateway Solutions. कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग ट्रबल शूट करेंगे कि अगर आपको गेम्स रन करने में DLL file की एरर आती है, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो हमें एरर शो हो रही है GTA 5.exe system error, और यहां पर आपको xinput1_3.dll file dot was not found, तो आपको ये एरर शो हो रहा है। ये एरर हमारी एक सॉफ्टवेयर की वजह से आती है। तो आपको अगर किसी भी गेम में DLL file की एरर शो, आपकी कोई भी विंडो हो, विंडो 8, 10, 11, तो जो मैं आपको आज ट्रबल शूटिंग बताने जा रहा हूं इसके थ्रू आप उसे सॉल्व कर सकते हो। बस शर्त क्या है कि आप पूरी वीडियो देखें, इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, कहीं से भी वीडियो को स्किप ना करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start. Welcome back friend. सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर को ओपन करना हो। यहां पर हम गूगल के अंदर सर्च करेंगे directx user runtime for. आपकी अगर विंडोज 11 है तो आप विंडोज 11 सर्च कर लीजिए, अगर आपकी विंडोज 10 है तो आप विंडोज 10 सर्च कर लीजिए। ओके, तो हमने यहाँ पर, मैं इस एरर को एक बार बंद कर देता हूं। तो आप देख रहे हो कि एक बार हम इसे ओके या क्लोज करते हैं तो हमें नेक्स्ट एरर शो हो जाती है। तो ये सारी आपकी DLL files की ही एरर्स है। तो हमें जो ये माइक्रोसॉफ्ट का फर्स्ट लिंक शो हो रहा है, हम इस पर क्लिक कर लेंगे। ओके, और हम थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और हमें डाउनलोड बटन शो होगा, आपने इस पर क्लिक कर देना। ये हमारी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। छोटा ही टूल होता है और ये कंप्लीट भी हो चुका है। आप इसे डबल क्लिक करके रन कर लीजिए। ओके, यहां पर हम यस पर क्लिक कर देंगे तो हमारा ये directx install होना स्टार्ट हो जाएगा। आपने क्लिक करना है I accept the agreement, उसके बाद आपने नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। फिर आपने इंस्टॉल the Bing बार पर टिक लगा हुआ है, अगर आपने इसे करना है तो then okay, नहीं तो आप इस टिक को अनचेक कर दीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। ओके, तो यहाँ पर आपकी 93.3 MB की एक फाइल डाउनलोड होगी, जो कि कितना समय लगेगा ये डिपेंड करेगा आपकी इंटरनेट स्पीड पर। हमने नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। ओके, तो हमारी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है और इस पोर्शन को यहाँ पर एस्टिमेटेड टाइम ये लगभग 1-1.5 मिनट का दिखा रहा है। हम इसे फास्ट फॉरवर्ड करके निकाल लेंगे।
ओके, तो अब हमारे ये डाउनलोड हो चुके हैं कंपोनेंट, अब ये सारे इंस्टॉल होंगे। ओके, तो हमारा directx download और इंस्टॉल हो चुका है और हमें मैसेज शो हो रहा है इंस्टॉलेशन कंप्लीट, और यहाँ नीचे मैसेज शो हो रहा है the component installed are now ready to use. अब आपने फिनिश पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हम फिर से अपने गेम वाले फोल्डर में चलते हैं और हमारे GTA 5 की जो एप्लीकेशन फाइल है उस पर डबल क्लिक करके रन करते हैं। ओके, तो आप देख सकते हो हमारी गेम चल चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप किसी भी गेम में अगर आपको DLL files की एरर शो होती है, जो मैंने आपको ट्रबल शूटिंग का मेथड बताया उसे आप यूज करके अपनी गेम को ट्रबल शूट कर सकते हो, अपनी गेम को रन कर सकते हो। बेसिकली होता क्या है कि हमारी विंडोज के अंदर ये DLL files required होती हैं, बट किसी वजह से वो हमारी फाइल में जब गेम को नहीं मिलती तो हमारी गेम रन नहीं हो पाती। ओके, तो इस तरह से हम लोग इसे ट्रबल शूट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करें और शेयर करें, और जो मेरे नए व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल का नोटिफिकेशन आइकन भी दबाएं। मैं आपको अभी वीडियो बंद नहीं कर रहा, मैं आपको एक बार वीडियो रन करके भी मैं आपको एक बार गेम रन करके भी दिखा दूं, क्योंकि स्टार्टिंग में जैसे मैंने आपको दिखाया था कि जब हम एप्लीकेशन पर हमारी फाइल पर क्लिक करते हैं तो हमें DLL files की सिस्टम एरर शो होता है, बट अब हम जब वहां पर क्लिक कर रहे हैं तो हमारी गेम रन हो रही है। तो ओके फ्रेंड, वीडियो ज्यादा लंबी नहीं करते, मैं इसे बंद कर देता हूं। आप देख सकते हो कि गेम हमारी रन हो रही है, बस मेरे पीसी की थोड़ी कॉन्फ़िगरेशन स्लो है इसलिए टाइम ज्यादा लग रहा है। तो okay friend, thanks for watching, bye, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।